Hello student, good morning. आज का topic है, vertebral column. आज हम आपको vertebral column के बारे में पढ़ाएंगे, रीड के हटी होती हैं, जो रीड के हटी होती होती हैं, उसके बारे में बताएंगे. There are 26 bones in the vertebral column, mainly क्या होता है, 26 bones होती हुआ, vertebral column में होती हैं. The vertebral column is divided into different regions. जो vertebral column होता है, वो different regions में divided होता है. The first 7 vertebrae in the neck from the cervical spine. इसमें जो 7 vertebrae होती हुआ, नेक से लेके cervical spine. मत्यां, cervical spine में 7 vertebrae होती है, वो neck से स्टार्ट होती हैं, ठीके? विच आघों से एक स्थार्वाहिक जो इसके बाद बाद वेलां लाउस स्थार्वाहिक्से घए। क्योंने कुरेशीं प्रम इससे पाइं fall फाईब लंबार स्पाइन उसके बाद जो नेक्स पांच होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं और लाश्ट ली क्या होती है एक कोकिक्स होती है तो जो बर्टिब्रा कॉलम है इसको अल्रेड़ी नवर सिस्टम में आपको बढ़ा चुके स्पाइब लेकिन एक बार हम फिर से आपको बता देते हैं, यह हमारी VTB column है, ठीक है, यह क्या होती है, जो हमारी यह bone है, वो just neck से start होती है, यहां से लेके, यहां तक की जो bone है, 7 bone है, जिसे हम लोग cervical VTB बोलते हैं, ठीक है, उसके बाद जैसे cervical VTB खतम होती है, वैसे हमारी thoracic vertebra start हो जाती है, जो यहां से लेक जो कितनी होती है, फाइट अखेए लंबारवतिब्र शर्ट को पहती है, फाइट फाइट यहां पर को स्वाट ढरे, इसे उपद्रिप्रीबल बोली है, जो नीचे लांगा, जो इसे आट्लस की कितनी होती है, इन वर्टिबर डिस्क बोलते हैं ठीक है उसके बाद next है short form में क्या होता है कि जो cervical vertebra होती है हम उसे C से denote करते हैं C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7 ऐसे C से denote करते हैं ठीक है उसके बाद जो हमारी thoracic vertebra होती है उसे T से denote करते हैं उसके बाद जो हमारी लंबर vertebra होती है उसे हम L से करते हैं L1, L2, L3, L4, L5 और उसके बाद वह साक्रम होता है वह एक होती है उससे हम लोग thoracic vertebra है ठीक है तो कहीं पर अगर L1 और L2 लिखा तो वह समझ लेना लंबार vertebra है ठीक है और जहां पर कहीं पर C1, C2, C3 ऐसा लिखा तो तो तुम समझ लेना cervical vertebra है अगर T3, T4, T1 ऐसा लिखा तो उसे हम लोग thoracic vertebra बोलेगे उसके बाद नेश्ट है हमारा thoracic case जिसे हम लोग वच जाल बोलते है ठीक है दा थोरेक्स इस मेड अप अप दे इस्टरनम एंडिरली आगी की तरफ क्या होता है जो हमारा thoracic vertebra होता है और कितनी 12 थोरेसिक बाद रिप्स होती है जो पीछे से सपोर्ट करती है जो हम आपको वट्रिप्रा कॉलम में पढ़ा चुके है तो पर देश्ट बाद भी बोलते है इस फ्लाट बोल यह लग फ्लाट होती है यह हमारे इस्किन के अंदर होती है इन दर मिदिल फ्रंट ऑफ द चेस्ट और चेस्ट के बीच में उती है उसके बाद जो रिप्स होती है तोल पेर साफ एस होती है फ्रॉम दे लैटरल बॉल अप तो यह किस से बट जुड़ी होती है जो पीछे के तब जो एक होती है उसके बाद क्या होता है कि यह हमारी रिप्स में होती है तो टी के पीछह यहां तक क्या होती है यहां से मreteल के तरह खरता ध्यापकर विवाद कुछ में वे विवी टॉप लंग एवगाई में शाला कि रॉठी में को यह शोलाइया, तो प्रफरल्प पह्ते हैं हमय सोफी पिर्फर स्टां नौक उबसे हैं यह cartilage है जो हमारे ribs को जोड के रखते हैं ठीक है उसके बाद यह हमारे ribs है यह body of sternum है sternum का body है यह ठीक है यह gefoid process है यह costal cartilage है ठीक है यह हमारी इतनी जो हमारी bone है यहां तक हमारी कितनी होती है दस होती है उसके बाद जो दो भून होती है फ्री होती है वो हमारी कॉस्टल काटले से जुड़ी नहीं होती है वो एक यहां पर है और यहां पर और दोनों साइड होती है यहां तक जो होती है जो केस बनाती है वो दस होती है उसके पीछे के साइ दस गेर भी यह और बार भी यह इतर से देख रो यह गेर भी और यह बार भी ठीक है तो यह मारा था थोर ऐसी केस तो बच्चों कर आपको इससे रिलिटेट कोई भी डाउट है तो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं थांक्यू सो मच